हाय गाइस, एजुकेशन हब में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे आर्टिकल 370 और 35a। इसको स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा क्या पढ़ लेते हैं, इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो देख लेते हैं। इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या है, जब स्टार्टिंग में सबसे पहले जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो थे वो तीन अलग अलग क्षेत्र थे, लेकिन आज़ादी के समय में क्या हुआ, भारत जो है, भारत का आधा हिस्सा यानी कुछ भूभाग जो है वह धर्म के नाम पर, यानी धर्म के नाम पर लड़ाई झगड़ा होता रहा और जिसकी वजह से पाकिस्तान क्या हो गया, अलग हो गया, एक अलग जगह बना दी गई पाकिस्तान, ठीक है। और फिर पाकिस्तान जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान। पूर्वी पाकिस्तान में क्या हुआ, पूर्वी पाकिस्तान जो है उन 1971 में किसमें बदल गया, बांग्लादेश में। यानी पूर्वी पाकिस्तान में से 1971 में बांग्लादेश को अलग कर दिया गया, यानी ये एक अलग हमारा क्या बन गया, एक देश बन गया। जैसे भारत, फिर भारत से क्या बन गया, एक अलग देश बना पाकिस्तान, और फिर पाकिस्तान के पूर्वी पाकिस्तान से बना बांग्लादेश, ठीक है। अब देखिए इधर कि तीन जो ये हमारे अलग अलग क्षेत्र थे, जम्मू कश्मीर लद्दाख। तो कश्मीर के से रिलेटेड क्या बात है कि विभाजन के समय जब बंटवारा हो रहा था, यानी जब आज़ादी हो रही थी, जब अलग अलग बढ़ रहे थे जो जगह, उस समय कश्मीर पर पाकिस्तानी सेना ने कबालियों से मिलकर, कबाली जो थे वो क्या थे, ब्रिटेन के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर थे। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर यानी फ्रंटियर क्या होते हैं, जो सबसे आगे, जो लड़ाई में जो सबसे आगे रहते हैं, तैनात रहते हैं, वो कबालियों से मिलकर उन्होंने क्या किया, आक्रमण कर दिया। और जिस वजह से जम्मू कश्मीर जो है वो कितने दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, आधा पार्ट जो है वो भारत के पास रह गया और आधा पार्ट जो है वो किसके पास रह गया, पाकिस्तान के पास चला गया, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद हमारे पास जो बचे हुए थे, यानी हमारे पास जो जम्मू और कश्मीर बचा, वहाँ पर भारत के उत्तरी राज्य में, उत्तरी राज्य में तीन क्षेत्र बचे, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। जम्मू कश्मीर और लद्दाख बचे थे। और जब इनको राज्य घोषित किया गया तो हमारा जो लद्दाख था वो किसके साथ शामिल हो गया, जम्मू के साथ शामिल हो गया, यानी ये इसी का ही एक पार्ट बना दिया गया। यानी जो राज्य बने वो कौन कौन से बन गए, जम्मू और कश्मीर। जब राज्य घोषित किया गया था, जम्मू और कश्मीर लद्दाख थे वो तीन क्षेत्र थे, और राज्य घोषित होने के बाद लद्दाख को किस में शामिल कर दिया गया, जम्मू में शामिल कर दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं कि जब यहाँ पर हमारा, जब ये युद्ध हुआ था, मतलब जब आक्रमण कर दिया था हमारे इस पर जम्मू कश्मीर पर, तो आधा राज्य जो कब्जा हो गया था, तो हमारी जो भारतीय सेना थी वो तैनात थी, वो कब्जा मुक्ति अभियान चला रही थी। उन्होंने डिसाइड किया था कि आधा पार्ट जो है वो भी हम अपना वापस लेंगे, लेकिन उसी समय तुरंत फैसले पर प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया, युद्ध विराम की घोषणा कर दी, जिसकी वजह से क्या हुआ, जो वो था, जो युद्ध चल रहा था वो उसी टाइम रोकना पड़ा, तुरंत रोकना पड़ा, और वहाँ पर नियंत्रण रेखा का जन्म हुआ, यानी एक कंट्रोलर एक लाइन बना दी गई, वहाँ से वो एक हमारा पार्टीशन कर दिया गया। तभी से कश्मीर जो है वो क्या बन गया, एक विवादित क्षेत्र बन गया, यानी हमेशा इसके ऊपर कोई ना कोई मुद्दा छिड़ा रहता है, कोई ना कोई बात हमेशा रहती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख। जब ये राज्य बने थे तो इनका क्या है, इन पर सबसे पहले अधिकार किसका था, सबसे पहले हिंदू शासकों ने इसका पर अधिकार किया, हिंदू के बाद फिर मुस्लिम सुल्तान आ गए, फिर हमारे अकबर का शासन आया, उसके बाद ये पहले की बात है, जब ये मतलब जब हमारा भारत आज़ाद हुआ था उससे पहले का ये किस्सा है कि जम्मू और कश्मीर और लद्दाख जब थे तो सबसे पहले इस पर क्या था, हिंदुओं का शासन था, फिर मुसलमान का शासक था, फिर अकबर का शासन आया, फिर 1756 में अफगान शासन हुआ और 1819 में पंजाब के सिख साम्राज्य का शासन हुआ। 1846 में रंजीत सिंह ने महाराजा गुलाब सिंह को क्या कर दिया, ये शासन दे दिया। किसने? 1846 में रंजीत सिंह ने महाराजा गुलाब सिंह को ये शासन दे दिया। अच्छा, उसके बाद आप देखिए कि जम्मू और कश्मीर जो है के तीन महाराजा हुए हैं, ठीक है, तीन महाराजा हुए हैं। एक तो महाराजा गुलाब सिंह, एक महाराजा रणबीर सिंह और महाराजा हरि सिंह। अब हम थोड़ी सी इसके बारे में बात करते हैं कि गुलाब सिंह जो है वो कैसे बना। 1846 में इसने क्या किया, ये डोगरा शासक था, गुलाब सिंह जो था वो जम्मू का डोगरा शासक था। इसने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी से मिलकर उनसे पिचहत्तर लाख रुपए में जम्मू कश्मीर को दोबारा से खरीद लिया, ठीक है। और क्या बन गया, जम्मू कश्मीर का पहला महाराजा बन गया। क्या बन गया, जम्मू का पहला महाराजा बन गया, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ कि फिर जब ये हमारे महाराजा हरि सिंह जब बने हुए थे तो कश्मीर में क्या हुआ, कश्मीर पर धावा बोल दिया। किसने, ब्रिटेन के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर जो थे उन्हों उनके साथ कौन मिल गए, पाकिस्तानी मिल गए। और कबालियों ने क्या किया, उन पर उस पर आक्रमण कर दिया। किस पर, किस पर आक्रमण किया, जम्मू कश्मीर पर। जिस वजह से क्या हुआ, ये उस टाइम क्या चल रहा था कि महाराजा हरि सिंह ने सोचा था कि हमारे भारतीय संघ के साथ जो है वो विलय कर लेंगे, समझौते पर हस्ताक्षर कर देंगे, जिसकी वजह से ताकि ये हमारा जो जम्मू और कश्मीर है वो भी किसके साथ आ जाएगा, भारत के साथ आ जाएगा, यानी उसी की तरह राज्य बन जाएगा। लेकिन हुआ क्या कि अक्टूबर का अक्टूबर का जो एंड मंथ चल रहा था, यानी लास्ट जो वीक चल रहा था, उस समय पाँच हज़ार पाकिस्तानी सेना पाकिस्ताना कबाली जो है वो कश्मीर में एंटर कर गई और उन्होंने क्या किया, तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस, कितनी तारीख, तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को उन्होंने क्या किया, पाकिस्ताना की पाकिस्तानी सेना की मदद से मुजफ्फराबाद के निकट पर कब्जा कर लिया। जो मतलब मुजफ्फराबाद जो था वहाँ पर कब्जा कर लिया। कब कर लिया, तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को वो एंटर कर गए वहाँ। फिर उसके बाद चौबीस और पच्चीस अक्टूबर जब आया, चौबीस पच्चीस अक्टूबर को क्या हुआ कि अब जो हरि सिंह जो महाराजा थे उन्हें समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे, तो उन्होंने भारत सरकार से क्या की मदद मांगी, हेल्प मांगी कि ताकि वो उसे वहाँ से निकाल कर ले सके, कि कुछ कोई ना कोई ऐसा काम हो सके ताकि वो अपने जम्मू कश्मीर को बचा सके। लेकिन ऐसा नहीं हो पाया, पाकिस्तानियों ने वहाँ पर पूरा पूरी तरह से कब्जा कर लिया। फिर उसके बाद आखिर में हार कर 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को महाराजा हरि सिंह ने क्या किया, अपने भारतीय संघ में विलय समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए और तब हमारी धारा 306 जो है वो लागू हुई, 370 जो है वो लागू हुई। किसके उसमें अध्यक्षता में, संघीय संविधान सभा में गोपाल स्वामी अयंगर ने ये प्रारूप प्रस्तुत किया। धारा 306 ए थी उस समय, जिसे बाद में किसमें, किसके नाम से जाना जाने लगा, धारा 370। इसमें क्या हुआ था कि धारा 370 क्या कहती है कि जम्मू कश्मीर को सब अन्य सभी राज्यों से अलग रखा जाए और एक इसे एक विशेष दर्जा, एक स्पेशल फैसिलिटी दी जाए, एक स्पेशल दर्जा दिया जाए इसे, ठीक है। और इन्होंने क्या कहा कि इसकी के अकॉर्डिंग जो सांसद है जो फैसले लेती है, जो सभी राज्यों के लिए सांसद जो फैसले लेती है, लेकिन वो जम्मू कश्मीर के लिए सिर्फ तीन ही पक्ष के ऊपर फैसला ले सकेगी, रक्षा, विदेश मामले और संचार। यानी रक्षा का कोई मामला है तो विदेशी मामला है, संचार का मामला है, इसके अलावा किसी भी विषय पर वो कोई कानून नहीं बना सकती, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ, ये जब 370 लागू हुआ तो उन्होंने क्या डिसाइड किया, तीन सौ छप्पन धारा लागू नहीं है। तीन सौ छप्पन धारा में क्या था कि राष्ट्रपति जो है वो राज्य के संविधान को बर्खास्त नहीं कर सकता, मतलब जम्मू कश्मीर के किसी भी मामले में वो नहीं बोल सकता, राष्ट्रपति नहीं, नहीं होता। उस टाइम क्या होता था, राज्यपाल होता था, ठीक है, राज्यपाल होता था, राष्ट्रपति को फैसले लेने का अधिकार नहीं था, ठीक। उसके बाद हमारी आई 360 धारा। 360 धारा क्या कहती है, वित्तीय आपातकाल, आपातकाल यानी जब वित्तीय परेशानी कोई इकोनॉमिकल कंडीशन जो आपातकाल लग जाता है तो वो सब सभी राज्यों पर लगता था, लेकिन जम्मू और कश्मीर पर लागू नहीं होता था। यानी वो सब कुछ अलग था, उसका अपना अपना ही संविधान होगा, अपना ही राष्ट्रीय ध्वज होगा। जम्मू कश्मीर के नागरिकों के पास दोहरी नागरिकता, दोहरी नागरिकता अपने आप हो गई जब वो भारत, भारत के अंदर है तो भारतीय भी कहलाएगा और जम्मू कश्मीर का हो गया है और तो वहाँ का भी हो गया, मतलब दो दो नागरिकता लेके बैठे हैं। और दूसरा एक और पॉइंट भी था कि उनका जो राष्ट्रीय ध्वज भी अलग होगा, संविधान भी अलग होगा। सभी के विधानसभा का कार्यकाल जो है वो पाँच साल का होता है, लेकिन इसका कितना था, छः वर्ष का हुआ, ठीक है। उसके बाद एक और मेन पॉइंट यहाँ पर आया कि इन्होंने कहा कि जम्मू और कश्मीर की जो महिला है, महिला वो भारत के अगर किसी अन्य राज्य में शादी करती है तो उसको उसकी महिला नागरिकता जो है वो ख़त्म हो दी जा जाएगी। इन्होंने क्या कहा कि अगर कोई भी महिला, कहाँ की महिला, अगर यहाँ जम्मू कश्मीर की महिला जो है वो भारत के किसी अन्य राज्य में शादी कर लेती है तो उसकी नागरिकता ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इसके अपोजिट में इन्होंने क्या रख दिया कि अगर पाकिस्तान के किसी व्यक्ति से शादी कर लेती है तो उनको जम्मू कश्मीर की नागरिकता मिल जाएगी। तो ये हो गई ना डबल डबल दोहरी नागरिकता कि अगर मतलब अगर भारत के अन्य राज्य राज्य से कर लेती है तो तो नागरिकता समाप्त हो जाएगी, और अगर पाकिस्तान के व्यक्ति से कर लेती है तो जम्मू कश्मीर की नागरिकता उसको मिल जाएगी, ठीक है। तो इसी वजह से क्या हुआ, कश्मीर में जो रहने वाले पाकिस्तानी वो रह, मान अब जिस लेडीज़ के लेडी, कोई लेडी अगर पाकिस्तान के किसी व्यक्ति से शादी करती है तो वो उसको भारतीय नागरिकता मिल गई, तो वो ऑटोमेटिकली क्या हुआ, पाकिस्तान का व्यक्ति हमारे भारत में शामिल हो गया, उसको भारत की नागरिकता मिल गई, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट इन्होंने क्या बताया कि R T I, R T E यानी कि जो हमारे एजुकेशन का राइट है और इन्फॉर्मेशन का राइट है, और सी ए जी जो कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल है जो क्या करता है सरकारी मामलों में ऑडिट वगैरह करता है, तो वो वहाँ पर लागू नहीं होता जो हमारे अन्य राज्यों में लागू होता है।
ठीक है, अब हम करंट की बात ले लेते हैं। करंट में क्या हुआ, यानी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने के मंजूरी दी। किस चीज़ को मंजूरी दी? आर्टिकल 370 को ख़त्म करने की। उन्होंने गृह मंत्री अमित शाह ने राज्यसभा में ये पेश किया कि आर्टिकल 370 को समाप्त कर दिया जाएगा और बाकी जैसे अन्य राज्य सामान्य राज्य हैं, उसी तरह जम्मू और कश्मीर को भी एक सामान्य राज्य की कैटेगरी में रखा जाएगा। ठीक है, उसके बाद इन्होंने क्या कहा कि भारतीय संविधान में जो जम्मू कश्मीर की सहमति, पहले क्या होता था कि राष्ट्रपति को नहीं जोड़ा जाता था, यानी राष्ट्रपति कुछ नहीं कर सकता था। सॉरी एक मिनट, यहाँ पर ये पॉइंट है कि अनुच्छेद 370 में क्या था, अनुच्छेद 370 में था कि जे और के को विशेष दर्जा दर्जा दिया जाए और इसी का एक पार्ट था 35a, जिसने क्या कहा कि इनको स्थायी निवासी बनाया जाए। मतलब जो भी नागरिक वहाँ पर रहता है, आता है, उसको क्या है, स्थायी नागरिक बना दिया जाए। वही बात कि पाकिस्तानी कोई व्यक्ति अगर उससे मतलब किसी महिला से शादी कर लेता है तो उसको क्या है, जम्मू कश्मीर की स्थायी नागरिकता मिल जाती थी। और जो स्थायी नहीं होता था उसको स्थायी नागरिकता नहीं होती थी, वो ना तो वहाँ पर पढ़ सकता था, ना किसी कॉलेज में एडमिशन ले सकता था, ना वहाँ पर कोई ज़मीन खरीद सकता था, वो स्थायी निवासी नहीं होता था। तो उन्होंने क्या किया, 35a में स्थायी निवासी को का विशेषाधिकार प्राप्त दे दिया गया था। और ये वाली कंडीशन जो है वो कब लागू की गई थी, जम्मू और कश्मीर गवर्नमेंट यानी जम्मू कश्मीर की जो सरकार है उनकी सहमति से राष्ट्रपति के आदेश पर जोड़ा गया था। कब जोड़ा गया था? फोर्टीन्थ मई 1954 को। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर की संविधान सभा ने की संविधान मतलब हर चीज़ जो है वो इनके अलग अलग होती थी। तो जम्मू कश्मीर की जो संविधान सभा थी 27 मई 1949 को उन्होंने क्या किया, आर्टिकल 306 को स्वीकार कर लिया। और फिर यही भारतीय संविधान ने क्या किया, इसको 17 अक्टूबर 1949 में इसको अपने हिस्सा बना लिया। यानी पहले जम्मू कश्मीर की संविधान सभा ने 27 मई उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया था और हमारे भारतीय संविधान में इसको 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को हिस्सा बना लिया था और 26 नवंबर को इसे अपना लिया था, मतलब इसको प्रयोग में ले लिया था। ठीक है, नेक्स्ट अब हमारा क्या है कि जो हरि सिंह थे, जो महाराजा हरि सिंह थे, उन्होंने instrument of accession of J and K to India की शर्तों के मुताबिक उन्होंने तीन थर्टी अनुच्छेद थ्री सेवेंटी पर हस्ताक्षर किए थे, जिसमें ये कहा गया था कि जम्मू और कश्मीर को अपना अलग संविधान बनाने की अनुमति है और सांसद जो है वो इन सिर्फ तीन मामले, रक्षा, विदेश मामले और संचार के अलावा अन्य कोई भी कानून नहीं बना पाएगी। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, आ, फिर उसके बाद अब हमारा किस्सा शुरू हुआ, यानी 5 अगस्त 2019 को जब ये फैसला लिया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने आर्टिकल 370 को ख़त्म करने की इजाज़त दे दी, तो इजाज़त दी और और क्या किया है, जम्मू और कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेशों में शामिल कर दिया गया। और तब हमारे केंद्र शासित प्रदेश जो हमारे छः होते थे वो कितने कन्वर्ट हो गए, एट में कन्वर्ट हो गए, यानी वो आठ बन गए। छः तो थे ही, दो और ऐड हो गए। दो कौन से ऐड हो गए, एक तो जे एंड के और एक शामिल हो गया लद्दाख। ठीक है, तो ये हमारे केंद्र शासित प्रदेश बन गए। ठीक है, अब क्या हुआ फिर जब ये केंद्र शासित प्रदेश बन गए, यानी जब 370 ख़त्म हो गया तो वहाँ पर राष्ट्रपति शासन शुरू हो सकता है। मतलब ये कहता है कि पहले जो राज्यपाल का शासन होता था, अब वहाँ पर क्या होगा, राज्यपाल शासन नहीं होगा, राष्ट्रपति शासन लग सकता है। वित्तीय आपातकाल जो पहले नहीं होता था, मतलब प्रत्येक राज्य में अगर आपातकाल लगा हुआ है वहाँ पर नहीं लगता था, लेकिन अब वो वहाँ वहाँ पर शुरू हो जाएगा। उसके बाद हमारा क्या है, कहते हैं कि वहाँ पर क्या होता था कि विधानसभा का वहाँ का समय जो होता था, कार्यकाल जो होता था वो कितना होता था, छः वर्ष का होता था, लेकिन अब वो कितने का हो जाएगा, पाँच साल का हो जाएगा। वहाँ पर अल्पसंख्यकों को आरक्षण नहीं मिलता था, लेकिन अब वो भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद क्या है, कहता है कि दोहरी नागरिकता, दोहरी नागरिकता जो वो लिए बैठे थे, दोनों तरफ से उनको मिल रही थी, वो जो है वो अब ख़त्म हो जाएगी, वो एक ही नागरिकता रख पाएंगे, यानी अब वो सिर्फ भारतीय ही रहेंगे। ठीक है, पहले वो पाकिस्तान के साथ ऐड हो जाते थे तो पाकिस्तानी भी हो जाते थे, तो दो दो जगह की नागरिकता वो ले रहे थे। उसके बाद क्या है, उनका अलग झंडा और अलग संविधान जो होता था वो अब मान्य नहीं होगा, अब उनका वो भारत का ही झंडा अपनाएंगे और भारतीय संविधान के साथ ही जुड़े होंगे। उसके बाद क्या है, संसद में पास कानून तीन पर उन पर भी लागू होगा। वो कहते हैं कि जो संसद में पहले क्या होता था, जितने भी कानून जो होते थे वो लागू होते थे, वो इसको छोड़कर यानी जे एंड के को छोड़कर सभी पर लागू हो जाते थे, लेकिन अब क्या है, इन पर भी वो लागू होंगे। उन्नीस सौ छिहत्तर का शहरी भूमि कानून जो था वो पहले उस पर लागू नहीं होता था, लेकिन अब इन पर लागू होगा और भारत का कोई भी नागरिक जो है वहाँ पर ज़मीन खरीद सकेगा। ठीक है, तो ये हमारी 370 और थ्री थ्री सेवन अनुच्छेद आर्टिकल 370 और 35a की वीडियो थी। अगर इसमें कोई गलती है या कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ मुझे बताएं।